नमस्कार, TECHNICAL SG YouTube channel में सभी को स्वागतम। आज ये नोटिस आ गया है कि दो हज़ार कुड़ी बाईस का जो सेशन है nd year का, और जो दो हज़ार कुड़ी बाईस सेशन और उसका बाद जो है कि दो हज़ार इक्कीस तेईस जो कि फ़र्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं, और इक्कीस बाईस का जो सेशन है ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू, ठीक है, ये सभी सेशन का जो एग्ज़ाम का नोटिस आ चुका है, एग्ज़ाम का रूटीन आ चुका है। जो दो हज़ार कुड़ी बाईस का जो सेशन है और जो दो हज़ार इक्कीस तेईस का सेशन है और जो दो हज़ार इक्कीस बाईस का जो सेशन है, वो सभी स्टूडेंट का जो कि फ़र्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं अभी, और जो nd year में पढ़ रहे हैं, और जो भी फाइनल ईयर में पढ़ रहे हैं, जो कि ये वन साल का जो ट्रेड है, 1 ईयर का ट्रेड है, वो सभी ट्रेडों का एग्ज़ाम के लिए जो शेड्यूल आ चुका है। तो ये नोटिस देखिएगा, ये नोटिस ट्वेंटी फिफ्थ मार्च का ही नोटिस है। तो आप लोग देखिएगा आपका जो शेड्यूल है और उसमें क्या-क्या बोला गया है, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। तो यहाँ पर देखिएगा, ये नोटिस में जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट बताया गया है कि जो schedule of examination for session 2020-22 से पहले आप लोग सुन लीजिएगा, उसके बाद ही आप लोग पूरा जो रूटीन है नोट रूटीन को नोट कीजिएगा, आपके जो कॉपी में आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ज़रूर पहले उसके पहले जो पूरा इन्फॉर्मेशन है सुन लीजिएगा कि आपका हॉल टिकट कब आएगा और उसके जो वेरिफिकेशन है, वेरिफिकेशन कब होगा, प्रोफाइल करेक्शन कब होगा। तो आप लोग देखिएगा यहाँ पर आप, आप अगर कुड़ी बाईस सेशन का स्टूडेंट हो, nd year में पढ़ रहे हो, तो आप लोगों को पहले जो कि प्रमोट किया गया था, तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए शेड्यूल आ चुका है। और जो 2021-23 का सेशन है, जो फ़र्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं, 2 साल का जो ट्रेड है, वो सभी स्टूडेंट का भी एग्ज़ाम होगा, फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम होगा। और उसके बाद जो 2021-22 जो 1 ईयर का ट्रेड है और 6 मंथ का जो कोर्स है, वो सभी स्टूडेंट का भी ये एग्ज़ाम होने वाला है। तो आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा आपका शेड्यूल कहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर बोला गया कि यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा जो, जो कि एम एस डी ने ये नोटिस फिक्स कर दिया है, कहाँ से कितने दिन तक आपका एग्ज़ाम चलेगा। तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, इसमें कैलेंडर आपको दिया गया है, जो 1 ईयर का जो कोर्स है और 2 ईयर का जो कोर्स है फ़र्स्ट ईयर का, वो सभी स्टूडेंट के लिए, मतलब ये फ़र्स्ट ईयर के लिए ये शेड्यूल में चर्चा करेंगे, ये फ़र्स्ट ईयर का शेड्यूल है। तो आप लोग देख लीजिएगा। पहले आप लोग देखिएगा यहाँ पर प्रोफाइल वेरिफिकेशन बाय कैंडिडेट्स 15 अप्रैल को 2022 से स्टार्ट होगा और 15 जो कि मई को आपका लास्ट डेट है प्रोफाइल को करेक्शन करने के लिए। वो आपका हॉल टिकट में जो प्रोफाइल आएगा वो प्रोफाइल के बारे में, अब अगर आपका प्रोफाइल ग्रीवेंस करना है, कुछ करेक्शन करना है, जो father's name, date of birth और कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो उसका करेक्शन के लिए एक महीना का टाइम आपको मिलेगा। यहाँ पर आप लोगों को इसी डेट के अंदर आपको जो कॉलेज है, जिस इंस्टीट्यूट में आप लोग पढ़ते हो, उसी इंस्टीट्यूट में आपको करेक्शन करवाना है। अगर आपको प्रोफाइल में कुछ ग्रीवेंस करना चाहिए तो आप लोग देख लीजिएगा यहाँ पर 16 मई से 30 मई तक आपको टाइम मिलेगा। ये आपका नोडल आईटीआई है, जो नोडल आईटीआई में आपको सबमिट करना होगा और उसके बाद आपका स्टेट डायरेक्टर जो है और उसके बाद जो रीजनल डायरेक्टर है उसी ऑफिस में, जो उसी ऑफिस होता है उसी ऑफिस में आपको जो ग्रीवेंस है ग्रीवेंस लिया जाएगा और वहाँ से आप लोगों को करेक्शन किया जाएगा। नोडल आईटीआई कहाँ होता है, तो आप जिसी डिस्ट्रिक्ट में पढ़ रहे हो उसी डिस्ट्रिक्ट में एक नोडल आईटीआई होता है। हर डिस्ट्रिक्ट में एक नोडल आईटीआई होता है, उस डिस्ट्रिक्ट का नोडल आईटीआई में आपको सबमिट करना होता है। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो कि आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट और अटेंडेंस और फीस आपको पे करना है। ये फॉर्मेटिव असेसमेंट का जो मार्क्स है, अटेंडेंस है, ये कॉलेज इंस्टीट्यूट से आप लोगों को दिया जाएगा। इसके लिए जो टाइम टेबल है आप लोग देखिए यहाँ पर 16 जून से जुलाई तक, फिर फाइव जुलाई तक आपको ये टाइम मिलेगा। आप लोगों का जो इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट आप लोगों का जो फॉर्मेटिव असेसमेंट है और उसके बाद जो सेशनल मार्क्स है, अटेंडेंस है, ये सब आपका सबमिट कर देगा। उसके बाद आपको फीस पेमेंट करना है सीबीटी एग्ज़ाम के लिए और प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के लिए। तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि सीबीटी एग्ज़ाम आप लोगों को सीबीटी एग्ज़ाम ही होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। जैसे कि पिछले जो उन्नीस इक्कीस का जो बैच था, उन्नीस कुड़ी का जो बैच था, उसी बैच का फाइनल सीबीटी एग्ज़ाम में हुआ, उसी तरह आप लोगों को भी सीबीटी एग्ज़ाम ही होगा। और उसके बाद आप लोग देखिएगा यहाँ पर प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा। ये कौन सा सेशन के लिए, First Year के लिए सीबीटी एग्ज़ाम जो होगा, उसके पहले आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के लिए आप लोगों को कौन सी डेट पर आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा, ये यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा। अगस्त से, ठीक है, पहला अगस्त से वन अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आप लोगों को जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम प्रैक्टिकल एग्ज़ाम आपको होने वाला है। इसी डेट के अंदर एक से पाँच तारीख तक आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। कौन सा डेट पर होने वाला है, फर्स्ट अगस्त से आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और वो चलेगा आपका फिफ्थ अगस्त तक आपको जो आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम आपका चलेगा। तो आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पर नोट कर लीजिएगा जो आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है एक अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा। और उसके बाद आपका सीबीटी एग्ज़ाम कब होगा, यहाँ पर देखिएगा सीबीटी एग्ज़ाम के लिए यहाँ पर डेट दिया गया है, पूरा रूटीन दे दिया है। एट अगस्त से उन्नीस अगस्त तक आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। और आपका रिज़ल्ट कब डिक्लेयर होगा, सत्ताईस अगस्त आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। तो ये फाइनल अभी बताया गया है, लेकिन इसमें कुछ बदलाव आ सकता है। बदलाव आएगा तो आप लोगों को ज़रूर इसी चैनल में आपको अपडेट मिल जाएगा। तो आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और इसी इन्फॉर्मेशन आपको अगर अच्छा लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा आपका जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है, First Year का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा फर्स्ट अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। और आपका सीबीटी एग्ज़ाम कब होगा, एट अगस्त आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा। एट अगस्त से उन्नीस अगस्त तक आपका सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है। और आपका जो रिजल्ट आएगा सत्ताईस अगस्त आपका रिजल्ट आ जाएगा। और आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है, एग्ज़ाम आपका सीबीटी टाइप आपका एग्ज़ाम होगा, मतलब कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होने वाला है। अब आएंगे आप nd year के बारे में, तो आप लोग nd year के बारे में भी देख लीजिएगा। nd year का जो भी स्टूडेंट है आप लोग देखिएगा, यहाँ पर आप लोगों का जो प्रोफाइल वेरिफिकेशन करना है, आपका जो अगर कुछ गलती हो गया है तो इसके लिए आपका भी ये अप्रैल से आपका पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई तक आपका जो प्रोफाइल ग्रीवेंस के लिए ये पोर्टल खुला रखेगा, तो आपको ग्रीवेंस करना चाहिए। और कहाँ पर आप लोग ग्रीवेंस करिएगा, अगर आपका प्रॉब्लम है तो ज़रूर नोडल आईटीआई में आपको करना चाहिए। सिक्सटीन मई से थर्टी मई तक आपका जो ग्रीवेंस करने का टाइम है। और उसके बाद आपका यहाँ पर प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के बारे में देख लीजिएगा, आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा फर्स्ट अगस्त से, आपका भी फर्स्ट अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होने वाला है nd year के लिए, ठीक है। और उसके बाद आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है, सीबीटी एग्ज़ाम होगा ट्वेंटी अगस्त से थर्टी अगस्त तक आपका सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम कब होगा आपका, फर्स्ट अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। और आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम है, सीबीटी एग्ज़ाम आपको ट्वेंटी अगस्त से थर्टी अगस्त तक आपका सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है। तो आपका रिजल्ट कब आएगा, nd year का जो रिजल्ट, फाइनल ईयर का जो रिजल्ट है, रिजल्ट टेंथ सितंबर को आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। टेंथ सितंबर को आपको रिजल्ट आएगा। तो ये फाइनल अभी डिक्लेरेशन है, तो इसका चेंज आ सकता है, तो ज़रूर आपको बताया गया, जो बताया गया उसी में अब मैं चर्चा कर रहा हूँ। तो उसके अगर फर्दर नोटिस आएगा तो ज़रूर आप लोगों को मिल जाएगा। तो ये आपका नोटिस है। तो first year का और फिर से भी एक बार डिस्कस कर देता हूँ। जो first year का एग्ज़ाम होने वाला है, practical exam, practical exam first अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। और first year का सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है एट अगस्त से उन्नीस अगस्त तक आपका सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है। और आपका रिजल्ट आएगा ट्वेंटी सेवन अगस्त दो हज़ार बाईस का। तो उसके बाद nd year का आता है, nd year का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है आपका फर्स्ट अगस्त से फिफ्थ अगस्त तक आपका भी प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होने वाला है। और आपका जो सीबीटी एग्ज़ाम होने वाला है, जो कि आपका theory, W C S and E S, ये सभी एग्ज़ाम होने वाला है, जो कि ट्वेंटी अगस्त से थर्टी अगस्त तक। आपका जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के साथ साथ ही आपका जो ईडी एग्ज़ाम, ईडी एग्ज़ाम होने वाला है, तो अभी वो बताया गया नहीं, तो रूटीन नहीं मिला है, तो आपको जब रूटीन आ जाएगा तो आपको बताया जाएगा। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। और भी एक अपडेट है जो कि एग्ज़ाम के बारे में, जो कि थ्योरी है, टेट थ्योरी। टेट थ्योरी में थोड़ा सा बदलाव आया है। टेट थ्योरी और जो ई एस और डब्ल्यू सी एस, इसी के अंदर आपको ई एस और डब्ल्यू सी एस इस सभी सब्जेक्ट में और ईडी जो कि इंजीनियरिंग ड्राइंग सब्जेक्ट है, वो सभी सब्जेक्ट में थोड़ा बदलाव आया है, तो उसमें चर्चा हो रहा है। तो उसके लिए भी अगर आप कुछ अपडेट मिलेगा तो आप लोगों को ज़रूर अपडेट यहाँ पर मैं दे दूँगा। तो चलिए आज के लिए वीडियो इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा।